नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी उम्मीद करता हूँ काफी ज़्यादा अच्छे होंगे जैसा कि आपको बताए कि लगनव सूपर गेंट्स और सनराइजर सहेदराबाद के बीच में आई पेल का दसवा मुकाबला खेले जाने वाला है और अगर आप भी इस मुकाबले की मेगा ग्रेंडली की टीम बनाके रैंक वन पर आना चाते हो इस वाल यूडियो को सुरू से लेके एंड तक जुरूर देख लेना क्योंकि यहाँ पर कम्पिटिशन काफी ज़्यादा होने वाला है तो यहाँ आपको इस त्रेकी की टीम बनानी है जो कि आपको अच्छा कासा विनिंग करवा के दे सके और इस कम्पिटिशन को पार करके हमको मेगा ग्रेंडली की टीम कैसे बनानी है वो आज आपको इस वाल यूडियो के अंदर जानने को मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन सारे खिलाडी में से कौन से खिलाडी हमारे लिए परफेक्ट होने वाला है और कौन से खिलाडी परफेक्ट सी वी सी होंगे और साथ ये साथ में आपको पिच रिपोर्ट वी बताने वाला हूँ कि इस पिच के उपर कौन से बोलर इंपोर्टेंट होने वाला है सारा कुछ आपको इसी एक वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूटूब चल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और हाँ कोई भी अपडेट होगा तो मैं टेलिग्राम गुरूप के उपर आपको दे दूँगा और टेलिग्राम गुरूप का लिंक नीचे डिस्क्रप्शन में है वहाँ से जागे जोइन कर सकते हो सबसे पहले याप बात करते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन की विकेट कीपर वाले सेक्शन से हमारे को कौन सा खिलाडी को लेना है वह मा आपको बतायता हूँ सबसे पहले याप पर क्वांटेंट डिकोग देखने को मिल जाएंगे और क्वांटेंट डिकोग का परफॉमेंस काफी जबरदस्त है पिसला अगर रिकोड देखा जाए इनका तो काफी जबरदस्त खिलाडी है आप अपनी ड्रिम लेंगे टीम के अंदर इनको रख सकते हो लेकिन यहाप पर एक कंडिशन है यहाप इनके खेलने के चांसे थोड़े से कम है तो यहाप आप यह मस सोधना कि यार कॉंटेंट डिकोग को हम ले लेंगे अपनी टीम के अंदर और बाकि कोई भी खिलाडी हम यहाँ से नहीं लेंगे लेकिन ऐसा बिल्कूल भी नहीं है कॉंटेंट डिकोग भी आपके लिए काफी ज़दा इंपोर्टेंट होने वाला है और यहाप पूरन भी आपके लिए काफी ज़दा इंपोर्टेंट होने वाला है यहाप आप चाहो तो अपनी ग्रेंट ली की टीम के अंदर इन दोनों खिलाडियों को ट्राई कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर यह दोनों खिलाड़ी काफी ज़दा important होने वाला है तो यहाँ पर फिलाल हम यह मानते हैं कि content decog यहाँ पर खेलते हैं और अगर यह नहीं खेलेंगे तो मैं आपको telegram group के उपर update कर दूँगा कि कौन से खिलाड़ी को लेना है तो उसको join ज़रूर कर लेना तो यहाँ पर मानके चलते हैं कि content decog इस वाले मेज के अंदर खेलेंगे तो यहाँ पर यह दोनों खिलाड़ी wicketkeeper वाले section से काफी ज़ादा important खिलाड़ी होने वाला है आप अपनी grandly की team के अंदर इन दोनों खिलाड़ीों को रख सकते हो बागी चितने भी खिलाड़ी है नीचे सा आप सभी को drop out कर सकते हो wicketkeeper वाले section में जो दो important खिलाड़ी होंगे वो दोनों यही खिलाड़ी होने वाला है तो यहाप आप भी चाहो तो अपनी grandly की team के अंदर इन दोनों खिलाड़ीों को ले सकते हो अब यहाप बात करते हैं betting वाले section की betting वाले section से हमारे लिए कौन सा खिलाड़ी important होने वाला है सबसे पहले यहाप केल राउल देखने को मिल जाएंगे केल राउल का पिछले 10 record देखा जाए तो कुछ खास नहीं है तो यहाप आप डारेक्ट इनको drop out कर सकते हो इसके बाद यहाप निचा होगी तो मयंग अगरवाल देखने को मिल जाएंगे आप अपनी grand league की team के अंदर मयंग अगरवाल को ले सकते हो यहाप मैं भी अपनी grand league की team के अंदर लेने वाला हूँ क्योंकि यहाप बेटिंग वाले section में ज़्यादा important खिलाडी हमको नहीं देखने को मिलते है तो यहाप कम खिलाडी लेंगे लेकिन निकालेंगे तो यहाप बेटिंग वाले section के ज़्यादा खिलाडी नहीं टिकने वाले है तो यहाप आप चाहो तो यहाप राउल तरी पार्टी को भी drop out कर सकते हो बाकि इसके बाद यहाप निचा आओगे तो यहाप ए सरमा देखने को मिल जाएंगे इनको भी drop out कर सकते हो, Harry Brook को भी drop out कर सकते हो और यहाप दिपक हुडा को आप चाहो तो ले सकते हो अपनी grand league की team के अंदर क्योंकि यह भी player अच्छे है, अगर यह चल जाता है तो काफी अच्छी perform करेंगे तो यहाप दिपक हुडा का भी option काफी best होने वाला है अगर mega grand league की team बना रहे हो और यह एक unique team बना रहे हो तो आपके लिए दिपक हुडा का भी option काफी best होने वाला है काफी सारे लोग इनको drop out करके ही चलेंगे लेकिन बही क्या पता है इस वाले मुकाबले के अंदर अच्छा कासा perform कर जाए तो यहाप पर इनका option काफी best होने वाला है तो यहाप हम दिपक हुडा को लेने वाला है क्योंकि दिपक हुडा के record काफी अच्छे है पिछले तो इसलिए हम भी अपनी grand league की team के अंदर लेने वाला है बाकि यहाँ से हम ज़्यादा खिलाडी नहीं लेंगे यहाँ से जितने भी खिलाडी है हम drop out करने वाले है इस बार आप भी चाओ तो यह सारे खिलाडी को drop out करके यह दोनों खिलाडी ले सकते हो जिसके अंदर दिपक हुडा और मयंक अगरवाल है बाकि यहाँ पर एक खिलाडी आप चाओ तो ले सकते हो और वो है यहाँ पर केल राउल क्योंकि भाई इनके परफोमेंस तो इतनी खास नहीं आएगी लेकिन फिर भी ठीक टाग रंग बना देंगे तो आपको अच्छा कासा point मिल जाएगा बाकि फिलाल तो मैं अपने टीम के अंदर यह दोनों ही खिलाडी लेने वाला हूँ और अगर यह खेलते हैं तो आपके लिए best player होने वाला है अपनी mega grand league की team के अंदर इनको जुरूर से लेना तो फिलाल मैं भी अपनी grand league की team के अंदर इनको लेने वाला हूँ आप भी चाओ तो ले सकते हो और यह all rounder है विकिटे भी निकालेंगे फिर भी हमको point मिलेंगे और अच्छी कासी betting करेंगे फिर भी point मिलेंगे तो यहाँ पर इनका भी option काफी best होने वाला है आपके लिए इसके बाद यहाँ पर निचा होगे तो यहाँ पर stoiness देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर जो तीन खिलाडी है इन तीनों खिलाडी को आप drop out कर सकते हो इस वाले match के अंदर क्योंकि ज़्यादा जो performance आएगी वो bowling section से आने वाली है क्योंकि विकिटे भी ज़्यादा निकालेगा वो bowler ही निकालेगा और bowler जो है वो इस बार काफी अच्छे bowler है हमारे पार और वो भी दोनों टीमों के bowler काफी best है तो इसलिए यहाँ पर विकिटे निकलने का chances ज़्यादा है तो इसलिए मैं यहाँ से कम खिलाडी लेने वाला हूँ और जो खिलाडी important है वो ही लेने वाला हूँ बागी एक खिलाडी और है जो कि यापर सेम्स है अगर ये खेलते हैं तो आपके लिए important होने वाला है अगर नहीं खेलते हैं तो छोड़ सकते हो बागी यापर अगर shepherd खेलते हैं तो यापर ये भी आपके लिए काफी ज़्यादा important player होगा आप अगर mega grand league की रिक्सी team बनाना चाहते हो तो इनको भी आप ले सकते हो लेकिन अगर ये नहीं खेलेंगे तो आप वैसे भी नहीं ले पाऊगे लेकिन खेलते हैं तो आपके लिए best player होने वाला हैं आप इनको भी try कर सकते हो क्योंकि तेज गेंद बाज है और इस वाले pitch के उपर तेज गेंद बाज काफी अच्छी perform करेंगे तो यहाँ पर इनका भी performance शायद इस बार अच्छा आ सकता है तो इसलिए यहाँ पर shepherd को भी आप चाहो तो ले सकते हो तो अब यहाँ पर main और important बात करते हैं bowling वाले section की क्योंकि bowling वाला section इस pitch का और इस match का सबसे अहम हिस्सा होने वाला है तो यहाँ पर bowling वाले section में हम उसी तरीके से खिलाडी भी लेने वाला है तो यहाँ पर bowling वाले section से कौन सा खिलाडी हमारे लिए best होने वाला है वो मैं आपको बताएदा हूँ निचे देखोगे तो यहाँ पर आपको उम्रान मलिक देखने को मिल जाएंगे उम्रान मलीक का performance इस वाले मेच के अंदर काफी अच्छा आने वाला है आप अपनी Mega Grand League की टीम के अंदर उम्रान मलीक को जुरूर लेना तो यहाँ पर फिलाल मैं भी अपनी Grand League की टीम के अंदर इनको लेके चल रहा हूँ आप भी चाओ तो लेके चल सकते हो बाकी निचा होगे तो एक खान देखने को मिल जाएंगे तेज गेंदबास है काफी सारे लोग इनको ड्रोप आउट करके चलेंगे लेकिन आपको ड्रोप आउट नहीं करना है आप अपनी Grand League की टीम के अंदर इनको ले सकते हो क्योंकि इनका भी performance काफी अच्छा है और ये भी wicket निकाल लेते है तो यहाँ पर इनका भी performance इस वाल image के अंदर आ सकता है तो यहाँ पर हम इनको भी लेके चलेंगे तो यहाँ पर आप चाओ तो इनको ले सकते हो बाकि इसके बाद यहाँ पर नीचा होगे तो रवी विस्नू ही देखने को मिल जाएंगे इनका भी performance इस वाल image के अंदर काफी अच्छा जाने वाला है और IPL के अंदर काफी अच्छी form चल रही है तो भाई लेना तो बनता ही है और ज्यादा तर हम खिलाडी जो ले रहे है वो बोलिंग वाले सक्षन से ही ले रहे है क्योंकि यहाँ पर विकिट निकलने के चांसस काफी जादा है यहाँ पर बोलिंग जादा होगी और विकिट जादा निकलेगी तो इसलिए मैंने यहाँ पर ज्यादा तर जो खिलाडी लिया है वो bowling section से ही लिया है तो इस चीज़ को भी आप no down जरूर करके चलना बाकि यहाँ पर हमें एक खिलाडी ओर लेने वाले हैं bowling वाले section में और वो है यहाँ पर फारुकी को लेने वाले है फारुकी का भी performance काफी जबरदस्त होने वाला है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी जो team है यो कुछ इस तरीके की team बन चुकी है जो कि हमारी ये जो team है ये काफी ज़्यादा रिक्सी team है काफी अलग और काफी unique team भी बनाई है तो यहाँ पर आप देखी सकते हो हमारी grandly की team किस तरिके से बनी है wicketkeeper वाले section से 2 खिलाडी को लिया है betting वाले section से 2 खिलाडी को लिया है all rounder वाले section से भी मैंने 2 खिलाडी को लिया है और ज्यादा खिलाडी मैंने लिये है bowling वाले section से क्योंकि याप इस मेच के अंदर बोलर काफी जादा important होने वाला है तो आप भी चाओ तो कुछ इस तरीके का combination try कर सकते हो जो कि बिल्कुल different होने वाला है बाकि अब मैं आपको बतायता हूँ कि इन सारे खिलाडियों में से सबसे बेश्ट CVC का option कौन सा किलाड़ी होने वाला है तो सबसे पहले याप आप विकेट केपर वाले section में देखोगे तो याप आप content decode देखने को मिल जाएंगे अगर ये खेलते हैं इस बार तो आप इनको voice captain create कर सकते हो बाकि अब आपको CVC किसको create करना है और voice captain की अगर बात की जाए तो याप आप bowling वाले section में फारुकी को या फिर उम्रान मलीक को कर सकते हो तो आपके जो CEO और VC है वो कुछ इस तरिके से होने वाला है आप भी चाओ तो कुछ इस तरिके से CEO और VC create कर सकते हो और याप अगर आप लगबग तीन टीम बनाते हो mega grand league की तो याप खिलाईडी तो आप ये रख सकते हो लेकिन CVC आप अलग-लग change भी कर सकते हो तो याप मैं आपको recommend यह करूँगा कि अगर आप IPL के अंदर mega grand league जीतना चाहते हो तो आप तीन टीम तो लगबग बनाओ भी बनो क्योंकि यहाप ए competition काफी ज़्यादा होने वाला है तो थोड़ी सी अलग team आना काफी ज़्यादा जुरूरी है तो आप भी चाओ तो ये तीन टीम वाला formula अपला ही कर सकते हो बाकि ये वाला combination आपके लिए GL का best combination होने वाला है तो आप इस combination को भी try कर सकते हो बाकि ये वाला combination और ये वाली वीडियो कैसे लिगी मुझे comment करके जुरू बताइए और आप dream level के उपर total किदने team में बनाते हो ये भी मुझे comment करके जुरू बताइए बाकि ये वाली वीडियो और ये वाला combination अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वाली वीडियो को like जुरू कर देना और हमारे YouTube चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जुरूर सब्सक्काब कर लेना तो इस वाली वीडियो को हम यह पे इंड करते हैं मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए टाटा बाई बाई